Hello everyone, welcome to Luniyal classes. Students, आज फिफ्थ मार्च 2021 को CBSE ने क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की रिवाइज डेट शीट अपलोड की है। आपको इससे पहले भी एक डेट शीट मिली होगी, लेकिन इस बार की जो डेट शीट है वो रिवाइज है, उसमें आपकी एग्ज़ाम की डेट शीट में कुछ डिफरेंस आए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ की डेट शीट डिस्कस करेंगे और लास्ट में यह भी देखेंगे कि पहले की डेट शीट और अब की डेट शीट में डेट में क्या डिफरेंस है। आपकी स्क्रीन पर यह है CBSE की रिवाइज डेट शीट। इस डेट शीट के अकॉर्डिंग आपके एग्ज़ाम फोर्थ मई से स्टार्ट हो रहे हैं। पहले वाली डेट शीट में भी आपके एग्ज़ाम फोर्थ मई से ही स्टार्ट हो रहे थे। तो फोर्थ मई को आपके उड़िया, कन्नड़ जैसे सब्जेक्ट्स आएंगे। सिक्स्थ मई को जो एग्ज़ाम होने वाला है यह है आपके मेन सब्जेक्ट इंग्लिश का होगा। उसके बाद टेंथ को हिंदी कोर्स ए और हिंदी कोर्स बी का एग्ज़ाम होगा। इलेवेंथ को आपके Urdu course A, Bengali, Tamil, Persian जैसे सब्जेक्ट के एग्ज़ाम हैं। ट्वेल्थ मई को आपका एग्ज़ाम है फ्रेंच और जर्मन का। सेवेंथ मई को है पेंटिंग का। और एटीन्थ मई को जो एग्ज़ाम है जिसमें कर्नाटक म्यूज़िक, हिंदुस्तानी म्यूज़िक जैसे सब्जेक्ट्स का एग्ज़ाम है। ट्वेंटियथ मई को जो एग्ज़ाम होना है वह है होम साइंस का। इसके बाद जो आपका थर्ड मेन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आता है वह है साइंस। यस, इस बार की डेट शीट में आपका साइंस का एग्ज़ाम ट्वेंटी फर्स्ट मई को होगा। जो लास्ट डेट शीट में ट्वेंटी फर्स्ट मई को आपका मैथ्स का एग्ज़ाम था, लेकिन इस डेट शीट में आपका एग्ज़ाम ट्वेंटी फर्स्ट को साइंस का होगा। ट्वेंटी सेकेंड मई को Japanese, element of business, Carnatic music और कर्नाटक म्यूजिक जैसे सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। ट्वेंटी फिफ्थ मई को तेलुगु, सिंधी, मराठी, गुजराती, मणिपुरी, असामीज, तिब्बती, नेपाली, लेम्बू, तेलुगु जैसे सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। अब आता है ट्वेंटी सेवेंथ मई। ट्वेंटी सेवेंथ मई को भी आपके मेन सब्जेक्ट सोशल साइंस का एग्ज़ाम है। लास्ट वाली डेट शीट में भी सोशल साइंस का एग्ज़ाम आपका ट्वेंटी सेवेंथ मई को ही था, तो इस डेट शीट में भी इसकी डेट चेंज नहीं हुई है। अब हम बात करते हैं ट्वेंटी नाइन्थ मई की। ट्वेंटी नाइन्थ मई को information technology, introduction to tourism और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। इसके बाद आता है थर्टी फर्स्ट मई। थर्टी फर्स्ट मई को आपके retail, security, automotive, introduction of finance market जैसे डिफरेंट सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है।
उसके बाद आपका सबसे important exam twenty second June. Yes, twenty second June को आपका मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड और मैथमेटिक बेसिक दोनों का ही एग्ज़ाम है। जिन बच्चों ने मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड ली है या मैथमेटिक बेसिक ली है उनका एग्ज़ाम होगा सेकेंड जून को। यस, यह डेट भी आपकी इस बार की डेट शीट में चेंज हुई है। उसके बाद आता है थर्ड जून। थर्ड जून को आपका अरबिक और संस्कृत का एग्ज़ाम है। और फिर आता है फिफ्थ जून। फिफ्थ जून को आपका Malayalam, Punjabi, Russian, Urdu course भी जैसे सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है। और सेवेंथ जून को आपका लास्ट बोर्ड एग्ज़ाम है, वह है कंप्यूटर एप्लीकेशन का। आपकी जो पहले वाली डेट शीट थी उसमें भी आपके एग्ज़ाम सेवेंथ जून को ही ख़त्म हो रहे थे और कंप्यूटर एप्लीकेशन ही आपका लास्ट एग्ज़ाम था। तो इस वाली डेट शीट में भी इसकी डेट चेंज नहीं हुई है। अब हम देखते हैं कि पहले वाली डेट शीट और new datesheet में क्या डिफरेंस आया है। ये देखिए, रिवाइज डेट शीट और पहले वाली जो डेट शीट थी उसमें जो डिफरेंस है वह है कि इंग्लिश का जो एक का आपका एग्ज़ाम था वो पहले भी टेंथ मई को था और इस वाली डेट शीट में भी टेंथ मई को ही है। सेकेंड एग्ज़ाम आपका आता है हिंदी का। हिंदी का एग्ज़ाम भी आपका पहले सिक्स मई को था और अब भी सिक्स मई को ही है। अब बात आती है साइंस की। साइंस में आपकी डेट चेंज हो गई है। पहले वाली डेट शीट में साइंस का एग्ज़ाम आपका फिफ्थ मई को था और इस वाली डेट शीट में आपका एग्ज़ाम ट्वेंटी फर्स्ट मई को है। नेक्स्ट एग्ज़ाम है मैथ्स का। मैथ्स का एग्ज़ाम लास्ट डेट शीट जो आपकी पहले आई थी उसमें था ट्वेंटी फर्स्ट मई को और रिवाइज डेट शीट में आपका मैथ का एग्ज़ाम जो है वह होगा सेकेंड जून को। सोशल साइंस की अगर बात करें तो सोशल साइंस की जो डेट थी वो पहले वाली डेट शीट में और new datesheet दोनों में सेम है। मतलब ट्वेंटी सेवेंथ मई को आपका एग्ज़ाम है सोशल साइंस का। अब हम बात करते हैं कंप्यूटर की। कंप्यूटर भी आपको सेवेंथ जून को लास्ट डेट शीट में आपका एग्ज़ाम था और रिवाइज डेट शीट में भी आपका सेवेंथ जून को ही कंप्यूटर का एग्ज़ाम है। तो ये कुछ डिफरेंस थे आपके पहले वाली डेट शीट में और रिवाइज डेट शीट में। अगर आप ओवरऑल देखें तो केवल टू मेन एग्जाम्स की जो डेट है वह चेंज हुई है, जिसमें साइंस और मैथ है। लास्ट डेट शीट में साइंस फिफ्टींथ में था और रिवाइज डेट शीट के अकॉर्डिंग अब आपका साइंस का एग्जाम होगा ट्वेंटी फर्स्ट मई को।
साइंस के एग्ज़ाम के बाद आपका ट्वेंटी सेवेंथ को आएगा सोशल साइंस का एग्ज़ाम और सोशल साइंस के बाद आपका होगा सेकेंड जून को मैथ्स का एग्ज़ाम। तो ये कुछ डिफरेंस जो हैं ये आपको इस रिवाइज डेट शीट में देखने को मिल रहे हैं। तो आप अब इस डेट शीट के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी रखिएगा। Best of luck, thank you.